कि नमस्ते सलाम सास्री अकल जी हाँ तो देखते हैं कि बंदनाजी की रसोई में क्या बनने वाला है आपने सही सुना आज बंदनाजी बनाने वाली है चना के दाल का पकौरा जिसको गाउं में लोग दाल का कच्री के नाम से जानते हैं कर दो चलिए देखते हैं कि यह दल कच्री किस तरीके से बनता है कि इसके लिए मैंने लिया है एक वन अन्हाफ कॉप भीगोया हुआ चना दाल इसको मैंने दो तिन परई से दो करके दो दो तिन घंटे के लिए भीगो दिया था एक डरी घंटे में ये तो परली भीग जाता है ये तो तूटना सरू हो जाए उसके बाद मैंने लिया है आधा इंच आधरा कटुगरा पांच ये लासन की कलिया और तीन चर पांच है हरी मिर्च इन सभी को मैं इस ग्रेंडर जार में डालकर दर्दरा पेस्ट बना लूँगी इस के अंदर मैं सॉल्ट भी डाल दूँगी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही डाले मैंने हाफ टी एस्पन के पराबर डाल दिया है अब मैं इसको आधा आधा का पानी डालकर दर्दरा पेस्ट बना लूँगी अब ये फाइन ये मैंने दरदरा पेश्ट बना लिया है अब मैं इसको एक बाउल के अंदर निकाल लूँगी इसमें नमक वग्रा साब अल्रेडी डाला हुआ है तो इसमें कुछ डालने की जोड़त नहीं है आप चाहें तो इसमें बारिक प्याज काटकर डाल सकते हैं मैं इसे सिंपल सी डाल की कच्री बनाने वाले हूँ ये बहुत ही टेस्टी बनती है अब दाल चावल के साथ चाए के साथ तो इसका चाए के साथ तो बना ले तो चाए का मजा दूगना हो जाता है चलिए अब मैं इसमें क्योड मैं इसमें तेल डालोंगी कराई को मैंने चरहा दिया इसके अंदर तेल डालूँगी तेल जब गड़म हो जाए तब मैं इसके अंदर मैं इसके अंदर हिंग डालूँगी क्योंकि ये चना का दाल है विदाउट हिंग का ये नहीं बनाना चाहिए तो मैं हिंग डाल दी हुमें अब इसके अंदर मैं डालूँगी पिंच पर हल्दी पाउडर बस इसको मैं मिला लूँगी अच्छे से जब मिल जाए तब इसका मैं मैं चोटे-चोटे गोली बनाकर इस तेल के अंदर तेल मैंने गरम होने के लिए चरहा दिया था अब मैं तेल के अंदर डालूँगी इसको कि जब पकूरा एक से पक जाए तो तो उसको हम दुसरे साइड की तरफ खलड़ देंगे, आप इसे चाहें तो डिफ राई भी कर सकते हैं, मैं डिफ राई नहीं कर रहे हूं, मैं सेल फ्राई कर रहे हूं, आप हरी मिर्च के जगा रेड लाल मिर्च भी डाल सकते हैं धनिया के पती और धनिया के पती भी मिला देंगे आप बिल्कुल बन कर तयार है और मैं इसको तेल से बाहर निकाल लोगी इसी तरीके से मैं और भी पकौरे को बना लेती हूँ इस तरीके से मैं इन सारे पकौरों को तल कर निकाल लोगी यह देखिए यह पकौरे बनकर बिल्कुल रेडी है आप प्लीज एक बार मेरे इस तरीके से डाल की कच्री को बना कर देखें मुझे पूरा विश्वास है कि आपको यह बहुत अच्छी लगेगी आप इसे दाल चावल चूरा का भूजा जो फ्राइड चूरा जो होते हैं चूरा राइस कॉर्ण उसके साथ या फिर या फिर सामकी चाय के साथ सारो कर सकते हैं यह बहुत ही टेश्टी लगेगी प्ली अगर आपको यह मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज आप मेरे इस रेसिपी को एक लाइक करें मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करता था बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली एक नई रेसिपी आप तक पहुंस सके थैंक यू फॉर वाचिंग यह बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हिल्दी होती है प्लीज बना कर देखें